स्वागत करते हैं एक बार फिर से आपका अपने इस यूट्यूब चैनल पे, जिसका नाम है लेट्सरेड। दोस्तों, मैथ्स की सीरीज़ का ये जो है तेरहवीं वीडियो है। तो उम्मीद करते हैं जो हमने आपके लिए ये वीडियोस और ये जो हमारा कंटेंट है ये आपको पसंद पसंद आ रहा होगा। हमारी इस मैथ सीरीज़ को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर साझा करें, ताकि जो हमारे बाकी साथी भी हैं उनको भी जो है हेल्प मिल सके। अभी तक हमने अपने जितने भी टॉपिक कंप्लीट किए हैं, मेन हमारे तीन टॉपिक कंप्लीट हो चुके हैं और ये चौथा हमारा टॉपिक जो है चला हुआ है। इसकी जो हमने दो वीडियो पहले डाल दी है। तो इसमें जो हमारा पहला टॉपिक था वो था जो आपके बेसिक टाइप्स होते हैं, जिससे जो हम हमारे हेल्प करते हैं नंबर सीरीज़ में। और जो दूसरी दूसरा लेक्चर था इसमें वो था स्पेशल नंबर को लेकर। तो आज जो हमारा जो लेक्चर है वो है मिसिंग नंबर, ठीक है। एक सीरीज़ में जो है मिसिंग नंबर जो है किस तरह से फाइंड आउट करते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि ये जो हमारा आज का लेक्चर है ये भी आपको पसंद आया आएगा। तो इसी तरह से हमारे साथ बने रहिएगा। तो स्टार्ट करते हैं आज का आज का topic missing missing number series. दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि किसी भी टॉपिक से पहले हम जो है कुछ एक इन्फॉर्मेशन ज़रूर आपके साथ साझा करते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि जो हमने मिसिंग सीरीज़ स्टार्ट करना है उससे पहले हमारे को थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन चाहिए। तो इसमें क्या होता है कि हमने आपको पहले बताया था, जब भी एक सीरीज़ होगी या तो उसमें क्या होगा, या तो उसमें दो नंबर्स के बीच में डिफरेंस जो होगा सिंपल डिफरेंस होगा, या जो है उसके बीच में डबल डिफरेंस होगा, ठीक है, दो सीरीज़ के बीच में, ठीक है, या उसमें मल्टीप्लिकेशन होगी, ठीक है, या उसमें जो है प्लस माइ माइनस होगा, या उसमें जो है डिवाइड और मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। एक इन्फॉर्मेशन हम आपके साथ और साझा करना चाहेंगे, वो है कई बार क्या होता है कि सीरीज़ कई बार जो है पहले डिक्रीज़ होती है, ठीक है, फिर जो उसके बाद कांस्टेंट रहती है, ठीक है, कांस्टेंट रहती है, फिर उसके बाद जो है इंक्रीज होती है, ठीक है। उस केस में जो है आपने उस चीज़ को कैसे फाइंड करना है, इसमें क्या होता है, जब भी आपके पास कोई ऐसी सीरीज़ हो जिसमें जो है पहले डिक्रीजिंग ऑर्डर में हो, फिर जो है कांस्टेंट रहे सीरीज़, फिर जो है इंक्रीज हो जाए, तो उस सीरीज़ में आपने क्या करना है। तो इसमें क्या होता है, मान लो के लिए कोई एक सीरीज़ है हमारे पास, ठीक है, तो वो है छः है तीन तीन छः चौबीस एक सौ बानवे, ये हमारे पास सीरीज़ है, ठीक है। मान लो के लिए इसमें कोई एक नंबर मिसिंग है, ठीक है, मान लो के लिए कोई एक नंबर हम मिस कर देते हैं इसमें, तो ये है हमारे पास, ठीक है, यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चन मार्क है, ठीक है। तो इस सीरीज़ में क्या है कि पहले क्या है आपके पास जो है सीरीज़ में नंबर क्या हो रहे हैं, डिक्रीज़ हो रहे हैं, फिर जो है यहाँ पर आपके पास कांस्टेंट हो रहे हैं, फिर जो है ये सीरीज़ जो है इंक्रीज़ हो रही है, ठीक है। इस केस पे आपने क्या करना है, आप देख रहे होंगे पहले डिक्रीज़ हो रहा है, तो इसमें क्या होता है, इसमें आपने जो है एक बेसिक फार्मूला आपने याद रखना है कि इसमें जो आपने जो है या तो मल्टीप्लाई 0.5 से करना है या आप डिवाइड कर सकते हैं दो से, ठीक है। सिंपली हम कह सकते हैं कि आपको जो है डिवाइड करना है दो से, ठीक है, जब स्टार्टिंग होगी सीरीज़ की। कैसे, सीरीज़ थी हमारे पास छः तीन क्वेश्चन मार्क, आगे था हमारे पास छः चौबीस एक सौ बानवे, ठीक है। तो इसमें क्या देखो, यहाँ हमने दो से डिवाइड किया पहले, ठीक है, मतलब कि एक बटा दो से हमने डिवाइड किया, ठीक है। जीरो पॉइंट पाँच का मतलब क्या होता है, इक्वल टू पाँच बटा दस, कितना हो गया ये एक बटा दो, मतलब या आप इसको जो है दो से दो से डिवाइड भी बोल सकते हैं या एक बटा दो से डिवाइड बोल सकते हैं, ठीक है। तो आपको जो है एक बटा दो से इसको डिवाइड करना है या इसको मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तब क्या होगा, तब होगा आपके पास, ये हमारे पास सीरीज़ है चौबीस एक सौ बानवे, ठीक है। तब क्या होगा, छः को जब हम एक बटा दो से मल्टीप्लाई या डिवाइड करेंगे तब क्या होगा हमारे पास दो से, तो ये कितना हो गया तीन, तो नेक्स्ट सीरीज़ क्या आ गई हमारे पास तीन। अब यहाँ देख रहे होंगे आप, ठीक है, जब आप छः को गुणा चार करेंगे, ठीक है, तो चौबीस होता है। चौबीस गुणा आठ करेंगे आप तो कितना होता है, एक सौ बानवे, ठीक है। अब यहाँ पर एक संख्या आएगी जिसको हम जो है डबल से, चार से, चार का डबल कितना होता है, आठ। और यहाँ आप देख रहे होंगे स्टार्टिंग में कि जो है जीरो पॉइंट पाँच से हमने किया। अब देखो डबल हो रहा है, जीरो पॉइंट पाँच का डबल कितना होता है, एक, मतलब तीन गुणा एक कितना हुआ, तीन, ठीक है, तीन हो गया यहाँ पर, तीन गुणा दो कितना होता है, छः, ठीक है। इस तरह से जो है आपको पहले जीरो पॉइंट पाँच से ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। एक बार फिर से इस सीरीज़ को समझाते हैं, ये अब इसको जो है पूरा लिख लेते हैं एक बार, फिर जो है आपको क्लियर कर करते हैं इसके साथ, ठीक है। अब देखो पहले आपने क्या किया, छः को आपने जो है एक बटा दो से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, तो आपके पास कितना हुआ, तीन, ठीक है, तीन आ गया। या आप इसको बोल सकते हैं जीरो पॉइंट पाँच से आपने जो है मल्टीप्लाई किया। अब जीरो पॉइंट फाइव का जो है मल्टी डबल कितना होता है, एक गुणा एक से। अब यहाँ छः है, जब आपने तीन से जो है तीन को जो है दो से गुणा किया तो छः आ गया, छः को दो चार से गुणा किया तो कितना आ गया, चौबीस, चौबीस को जो है आपने आठ से मल्टीप्लाई किया, कितना आया, एक सौ बानवे। बोलने का मतलब है जो ऐसी सीरीज़ आएगी उसको जो है आपने पहले जीरो पॉइंट एक से मल्टीप्लाई करना है, मैक्सिमम टाइम जो है आपको जीरो पॉइंट पाँच से जो है मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो मिसिंग सीरीज़ में क्या होता है, ये तो हमने आपको थोड़ी सी जनरल इन्फॉर्मेशन दी। मिसिंग सीरीज़ में, मिसिंग सीरीज़ में क्या होता है कि एक जो सीरीज़ में कोई भी नंबर आपके पास, ठीक है, इस तरह से दिया होगा कि ये जो सीरीज़ है, ठीक है, ये जो है नंबर यहाँ पर मतलब कि दर्शाया नहीं गया है, अज्ञात है, जो आपने फाइंड करना है, ठीक है, उसको बोलते हैं मिसिंग सीरीज़। तो इस तरह के कुछ क्वेश्चन करेंगे हम, ठीक है। तो इस तरह से आपको आएगा क्वेश्चन कि find the missing number from given alternative, कि जो आपके पास अज्ञात संख्या है उसको जो है आपने अपने चार ऑप्शन में से जो है फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो आपके पास सीरीज़ दी गई है, सीरीज़ है आपके पास, पहला क्वेश्चन है एक सौ एक सौ, क्वेश्चन मार्क की तरह जगह आपने फाइंड करना है, यह है आपके पास missing number eighty seven seventy one forty six. तो इसमें देखिए आप इन दो के सबसे पहले आपने क्या करना है, सबसे पहले कोई भी आप सीरीज़ जो है आपके आपको दी गई हो तो आपके माइंड में सबसे पहले क्या आता है कि आपने जो है डिफरेंस जो है चेक करना है, ठीक है। डिफरेंस किस बेस पे है, प्लस में है, माइनस में है, या आपका डिवाइड में है, मल्टीप्लाई में है, या आपके जो स्पेशल नंबर हमने बताए हैं आपको, ठीक है, उसके लिए जो है आपको हमारी जो पहली और दूसरी वीडियो देखनी पड़ेगी। तो आप जो है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से जो है चेक कर सकते हैं, तभी जो है ये चीज़ आपको समझ आएगी, ठीक है। जो स्पेशल नंबर भी हमने आपको दिए हैं उसके बेस पे भी जो आपको डायरेक्ट क्वेश्चन दिया जा सकता है, ठीक है। तो वो आपने पहले चेक करना है। जैसे मान लो कि हम सबसे पहले क्या चेक करते हैं, डिफरेंस। तो यहाँ क्या है, माइनस वन का डिफरेंस है, ठीक है। तो यहाँ क्वेश्चन मार्क है, ठीक है। तो इन दो के बीच में कितना डिफरेंस है, 87 और सेवेंटी वन के बीच में कितना डिफरेंस है, ये हो गया आपका 16 का डिफरेंस, माइनस सोलह का डिफरेंस, ठीक है। 71 और 46 के बीच में जो है कितना डिफरेंस है, ठीक है। तो ये डिफरेंस हो गया आपका 25 का। तो अब आपके दिमाग में आ गया होगा कि ये क्या हो गया आपका एक का स्क्वायर, ठीक है। ये क्या हो गया, चार का स्क्वायर माइनस चार का स्क्वायर, ये क्या हो गया आपका एक माइनस माइनस पाँच का स्क्वायर, ये हो गया पच्चीस, ये हो गया चार का स्क्वायर सोलह। तो यहाँ पर मिसिंग नंबर की जगह वो संख्या आएगी स्टार्टिंग से जो है माइनस दो से, ठीक है, माइनस दो का स्क्वायर, और यहाँ से जो है माइनस तीन का स्क्वायर होगा, ठीक है। किस तरह से, अब देखो सौ और जो क्वेश्चन मार्क की जगह संख्या आएगी वहाँ उसका डिफरेंस कितना होगा, दो का, दो का स्क्वायर, ठीक है। और 87 और क्वेश्चन मार्क की जगह जो संख्या है उसके बीच में कितने का डिफरेंस होगा, तीन के स्क्वायर का, ठीक है। अब चाहे आप स्टार्टिंग से कर लो चाहे आप पीछे से कर लो, ठीक है। तो सौ में से अगर चार घटाएंगे तो कितना आएगा, 96, ठीक है। 87 में प्लस करेंगे 9 करेंगे तो कितना होगा, 96, ठीक है। तो इसमें कौन सा ये लगा हमारा स्क्वायर का, ठीक है, स्क्वायर जो है इनके बीच में डिफरेंस है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर कितना है, 96। तो इसमें क्या था, माइनस, देखो क्या था इसमें, पहले क्या था, माइनस एक का स्क्वायर, ठीक है, फिर है माइनस दो का स्क्वायर, माइनस तीन का स्क्वायर, ठीक है, माइनस चार का स्क्वायर, माइनस पाँच का स्क्वायर। इस तरह से जो है ये हुआ हमारा, ठीक है। इसका राइट आंसर था 96।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई सीरीज आपको इस तरह से दी होगी, क्वेश्चन तो सेम होगा, find the missing number from the given alternatives, ठीक है, कि भाई जो आपको अज्ञात संख्या है वो आपने जो है इन चार ऑप्शन में से फाइंड करनी है, ठीक है। तो देखो क्या सीरीज दी आपको, 840 क्वेश्चन मार्क, 420, नेक्स्ट है 140, उसके बाद है 35, उसके बाद है 7। तो इस तरह से जो आपको एक सीरीज दी गई है। तो मैंने क्या बताया आपको कि सबसे पहले आपके दिमाग में क्या आता है, डिफरेंस, ठीक है, कि डिफरेंस कितने का है। तो आप देख रहे होंगे कि अब पहले तो क्वेश्चन मार्क है, हमने क्या करना है, इस तरह की सीरीज़ को हमने जो है डिफरेंस पीछे से चेक करना है, पीछे से चेक करना है, ठीक है। तो आप देखेंगे कि सात और पैंतीस, पैंतीस और एक सौ चालीस, एक सौ चालीस और चार सौ बीस, यहाँ तक आप जो है डिफरेंस देखेंगे कि कितने का है। यहाँ देख रहे हैं आप, यहाँ है ट्वेंटी एट का, ठीक है। तो एक चीज़ आपके दिमाग में और आ रही होगी, जैसे मान लो के लिए सात को अगर हम पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, तो कितना आएगा, कितना आएगा हमारे पास, पैंतीस। सात गुणा पाँच कितना हो गया, पैंतीस, ठीक है। पैंतीस को अगर पैंतीस के साथ हम चार गुणा करेंगे, ठीक है, पैंतीस को अगर चार से गुणा करेंगे तो कितना होता है हमारे पास, कितना होता है हमारे पास, एक सौ चालीस। एक सौ चालीस को अगर हम तीन से गुणा करेंगे, ठीक है, एक सौ चालीस को अगर हम तीन से, तो हमारे पास आएगा चार सौ बीस, ठीक है। तो चार सौ बीस को अगर हम दो से गुणा करेंगे तो कितना आएगा हमारे पास, आठ सौ चालीस, ठीक है। आठ सौ चालीस को अगर एक से गुणा करेंगे तो कितना आएगा हमारे पास, आठ सौ चालीस। तो हमने क्या किया, हमने जो है इस संख्या को पहले क्या किया, पाँच से गुणा किया, फिर क्या किया, चार से गुणा किया, फिर क्या किया, तीन से गुणा किया, फिर क्या किया, दो से गुणा किया, फिर क्या किया, एक से गुणा किया, ठीक है। इस तरह से हमने क्या किया, मल्टीप्लाई किया इसको। यहाँ कौन सी ये, कौन सा ये लगा हमारे मल्टीप्लाई का जो है ये ट्रिक हमने यूज़ की, ठीक है। डिफरेंस था, लेकिन ये किस बेस पे था, ये था मल्टीप्लाई में, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर क्या है, आठ सौ चालीस, ठीक है। तो इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Question number three, find the missing number from the alter from the given alternatives. ठीक है, तो इसमें है एक है, तीन है, आठ है, उन्नीस है, नेक्स्ट टाइम मिसिंग नंबर है और एटी नाइन है। तो इसमें क्या करना है आपने, जो इस मिसिंग नंबर की जगह आपने बताना है, फाइंड करना है। ठीक है, तो इसमें आपने डिफरेंस बताना है। तो डिफरेंस कैसे होगा कि स्टार्टिंग में क्या है, एक और तीन के बीच में कितने का डिफरेंस है, दो का। ठीक है, तीन और आठ के बीच में कितने का डिफरेंस है, पाँच का। तीन और आठ के बीच में कितने का डिफरेंस है, पाँच का। ठीक है, आठ और उन्नीस के बीच में कितने का डिफरेंस है, आठ और उन्नीस के बीच में कितने का डिफरेंस है आपके ग्यारह का। ठीक है, और ग्यारह और क्वेश्चन मार्क के बीच में कितने का डिफरेंस है वो आपने जो है फाइंड करना है। ठीक है, तो अब आप देख रहे होंगे कि यहाँ क्या हुआ, जब हम एक और तीन के बीच में क्या करेंगे, एक मल्टीप्लाई दो प्लस एक करेंगे, दो से मल्टीप्लाई किया हमने, एक प्लस कर दिया, कितना हुआ ये तीन। ठीक है, इक्वल टू तीन। अब क्या किया हमने, दूसरा था हमारे पास तीन, तीन गुणा दो प्लस दो कितना हुआ, तीन दूनी छः प्लस एक आठ। ठीक है, नेक्स्ट जो संख्या है हमारे पास आठ, आठ गुणा दो कितना हुआ, सोलह प्लस तीन कितना हो गया, उन्नीस। ठीक है, उन्नीस नेक्स्ट नंबर है उन्नीस गुणा दो, पहले क्या किया दो प्लस चार, उन्नीस दूनी कितने होते हैं अट्ठतीस प्लस चार कितना हुआ फोर्टी टू। तो फोर्टी टू क्या हो गया आपका राइट आंसर हो गया। तो नेक्स्ट भी आप चेक कर सकते हैं, नेक्स्ट नंबर है forty two, forty two multiply two कितना हुआ एट्टी फोर, एट्टी फोर और प्लस फाइव कितना हुआ एट्टी नाइन। तो इस तरह से ये जो है सीरीज होगी। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है find the missing number from the alternatives. ठीक है, जो आपको नीचे ऑप्शन है बताए हुए, इस तरह इससे जो है आपने इस मिसिंग नंबर को फाइंड करना है। तो देखो आपके पास सीरीज दी है छत्तीस बावन सत्तर नब्बे, इसको फाइंड करना है एक सौ छत्तीस और एक सौ बासठ। ठीक है, तो इसमें देखो आप देखेंगे कि इसके बीच में डिफरेंस है, कितने का डिफरेंस है, सोलह छत्तीस और बावन के बीच में कितने का डिफरेंस है? सोलह का। बावन और सत्तर के बीच में कितने का डिफरेंस है? अठारह का। अठारह और नब्बे के सॉरी सत्तर और नब्बे के बीच में कितने का डिफरेंस है? बीस का। तो आप देख रहे होंगे कि ये जो नंबर है ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में सोलह, अठारह, बीस, दो दो बढ़ रहे हैं, ठीक है। बीस, देखो सोलह और अठारह के बीच में कितने का डिफरेंस है? दो का, तो दो बढ़ रहे हैं, यहाँ भी प्लस दो होगा, बीस प्लस दो कितना होगा? बाईस। तो नब्बे और बाईस कितने हुए? कितने हुए? एक सौ बारह। तो MISSING NUMBER क्या है? एक सौ बारह, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या होगा? प्लस दो करेंगे यहाँ पर ऐड, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा? चौबीस। तो एक सौ बारह प्लस चौबीस कितने होते हैं? एक सौ छत्तीस, ठीक है। तो इस तरह से जो है आपके सबसे पहले क्या होता है आपके दिमाग में डिफरेंस चेक करना है, फिर मल्टीप्लिकेशन, एडिशन, सब्सट्रैक्शन या डिवीज़न, ये चार चीज़ें होती है जिससे जो है आपको ये डिफरेंस का पता लगता है, ठीक है। नेक्स्ट है, ये लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का। तो ये है एक दो छः इक्कीस, बीच में MISSING NUMBER है और चार सौ पैंतालीस। तो ये जो है आपने फाइंड करना है, ठीक है। तो ये किस तरह से जो है फाइंड होगा, तो इसमें क्या होगा, डिफरेंस कितना कितना है, डिफरेंस है आपके पास एक और दो के बीच में कितना डिफरेंस है, एक और दो के बीच में कितना डिफरेंस है, एक का, ठीक है। तो दो और छः के बीच में कितने का डिफरेंस है, चार का। छः और इक्कीस के बीच में कितने का डिफरेंस है, छः और इक्कीस के बीच में कितने का डिफरेंस है आपका, पंद्रह का, ठीक है। अब क्या होगा, अब हम इसको चेक कर सकते हैं कि आगे है क्वेश्चन मार्क, तो इस नंबर को हमने फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो इस डिफरेंस को कैसे निकाल सकते हैं हम, ठीक है। तो इसमें क्या कर सकते हैं हम, एक पहला नंबर एक है, एक गुणा एक प्लस एक कितना हो गया हमारे पास, दो, ठीक है। दो गुणा दो प्लस दो, ठीक है। दो गुणा दो कितना होता है, चार प्लस दो छः। अब हमारा नेक्स्ट नंबर क्या है, छः, छः मल्टीप्लाई थ्री प्लस थ्री कितना हो गया, छः तीन अठारह प्लस तीन इक्कीस, ठीक है। नेक्स्ट क्या हो गया आपके पास, twenty one, twenty one multiply four plus कितना आएगा? फोर। कितना हुआ? Eighty four plus four, eighty eight. Option D is the right answer. इसमें क्या किया हमने, मल्टीप्लिकेशन भी जो आपकी होगी इंक्रीजिंग ऑर्डर में, ठीक है, और जो आपने एडिशन की वो भी क्या होगी इंक्रीजिंग ऑर्डर में। इसे जो पहले क्वेश्चन किए थे हमने उसमें क्या था, मल्टीप्लिकेशन सेम थी लेकिन जो है आपका एडिशन थी वो जो है इंक्रीज हुई थी। यहाँ पर आपकी मल्टीप्लिकेशन भी इंक्रीज हुई और एडिशन भी इंक्रीज हुई, ठीक है। तो इस तरह से जो है आपने ये सारे मिसिंग नंबर जो है निकालने हैं, ठीक है। तो आप जो है जितने भी क्वेश्चन या और बुक्स में जितने क्वेश्चन आपको मिलेंगे उनको जो है आप बार-बार करते रहिए, इसी तरह से जो है आपकी इम्प्रूवमेंट होगी। लेकिन कुछ एक जो ट्रिक्स हम आपको बता रहे हैं इनको जो है आप इनका यूज़ ज़रूर करें, ठीक है। एक बार आपको जो है टफ लगेगी, लेकिन जब आप बार-बार इन चीज़ों को करेंगे तो फिर जो है आप किसी भी चीज़ में महारत हासिल कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो जो है बहुत ही जल्द आपके साथ होगी। Thanks for watching, bye bye.